बाढ़ थाने की पुलिस ने नालंदा जिले के तेल्हाड़ा थाना क्षेत्र के पूरा गांव में नालंदा पुलिस के सहयोग से मोबाइल पर रंगदारी मांगने के मामले में एक बदमाश को गिरफ्तार किया है। पुलिस गिरफ्तार दीपक सिंह को पूछताछ के बाद न्यायिक हिरासत के तहत जेल भेज दिया है। जानकारी देते हुए केस के आईओ मनीष कुमार ने बताया कि गिरफ्तार बदमाश बहुत बड़ा शातिर है। गिरफ्तार बदमाश गांव के ही एक व्यक्ति का मोबाइल नंबर डालकर खुद व्हाट्सएप बनाया था, जो अपने मोबाइल के माध्यम के चला रहा था। गिरफ्तार के भाई मैसेज टाइप कर अपने भाई को भेजता था। इसके बाद वही मैसेज को आरोपी फर्जी व्हाट्सएप के माध्यम से पंडारक प्रखंड के अजगारा बकमा पंचायत के मुखिया पति कुंदन सिंह के मोबाइल पर भेजकर रंगदारी मांग रहा था। ये सिलसिला करीब एक महीने से चल रहा था। इसी बीच 6 फरवरी की अहले सुबह करीब 6 बजे के आसपास हेलमेट लगाए दो की संख्या में बाढ़ पहुंचे बदमाशों द्वारा मुखिया रीना देवी के बाढ़ स्थित वार्ड संख्या एक के सहजानंद नगर स्थित घर पर दो राउंड फायरिंग कर दिया गया था, जिससे दहशत का माहौल कायम हो गया था। बदमाशों की करतूत घर के बाहर लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गया था। हालांकि पुलिस को अब भी फायरिंग करने वाले दोनों बदमाशों की तलाश है। पुलिस दावा कर रही है कि जल्द ही दोनों बदमाश भी पुलिस के पकड़ में आ जाएंगे।